वुआ हैलो ख्रेंज विल्कम बैक तो चानल अच्छाइन अच्छेश एगएड़िंग यह आज हम देखने वाले हाऊ तो करीट डेताबेस टेटाबेस किस तरह से क्रेट कर सकते हैं किस तरह से को ड्रॉब किया अच्छाइब यहां पे दो वेज एह हमारे पाछ इसके तरह हम डेटाबेस को create करेंगे and database को drop करेंगे तो first method that is automated या in the sense directly option हम यहाँ पर मिल जाता है कि इफ अपने आपका server login किया है कि server login करने के बाद आपको यहाँ पर डेटाबेस option मिल जाएगा database folder के उपर simply आपको right click करना है click on a new database जिन्हें या पर आपको एक database का नाम इंसल्ट करना है जातले कि school हमें आपके नाम देरे हमारे database को school college जो भी है आपके according लिए आप दे सकते हैं तो click on ok simple आपको ok पर click करना है तो आपका college नाम का database या पर create हो जाएगा इसको करेंगे हम यहाँ पर execute करेंगे हम यहाँ पर execute करने के लिए आपको यहाँ पर red color का button दिखेगा execute execute करने के बाद आपको command complete successfully इंदर आपका database create होगा अभी database देखने के लिए आपको simple क्या करना है जो आपका database है उसके उपर right-click करना है और उसको refresh करना है कि आपको database को refresh कर दिया तो आपको आपके database यहाँ पर दिख जाएंगे दोनो database के employee and college अभी similar टाइप में इसको delete है और drop के इस तरह से करना है तो simple आपको क्या करना है database के उपर right-click करना है जो आपको database delete करना है उसके उपर right-click and click on delete delete के बाद यह जो menu option आपके पास आ गया है simple आपको यहाँ पर ok के उपर click करना है तो आपका database यहाँ पर remove हो गया similar via command आपको करना है तो command हमारे पास से for deleting a database drop keyword drop database and database name database name यह जिदा employee अगेन इसको हम select करेंगे and click on execute so similar आपका query execute हो गया है तो again इसको refresh करेंगे आपका database यहाँ से delete हो जाएगा it is a simple way to create and drop your database इप आपको कोई भी इसके अंदर कोई भी query doubt suggestion होगा तो आप हमें comment section में बता सकते है thank you for watching this video